के पास फ्यूल् खतम गए सब्सक्राइब यह पाद पाकिसान क्वानि जन आख़ा है तो पीर आफ लोग होती है कि मोर होते हैं मोर भी गए और होता है घर भी जल गया तो उसके फ्रिज्ज के अंदर रस्ट्रॉबरी पड़ी होती है वो भी गई अब बचा क्या पीछे अब थोड़ा तेल भी निकल गया इनका और फिर उसके पद इज़त ही वो पुरी की पुरी कंट्री ने गालिया निकाल निकाल के जो मीम्स बने हैं मैंने किसी कंट्री के आर्मी के लिए इतने मीम्स नहीं देखे जितने मैंने चीज होती है कोई इतनी बड़ी फ़रक नहीं बढ़ता है हमारे कंट्री को तो मैं समझता बात को लेकिन जिसका तेल निकला हो वो कुछ भी क्लेम करें अभी आपकी आर्मी के खुद की अंदर से स्टेट्मेंट्स हैं कि भई पहले तो आपने सीज फायर किया इंडिया के स सो यह हालत है कि अब घर में भी जूते खा रहे हैं बाहर सो तो पढ़ने ही पढ़ने हैं अनको और अब इन्होंने एक्सराइज भी बंद कर दी कि दिसमबर कतीस तक हम कोई एक्सराइज नहीं करेंगे कोई वेस्टेज नहीं करेंगे तेखिए आपको भी मालूम है कि इतन करते हैं अभी आप देखो मुझे किसने बुचा मेरे यूट्यूब पे अनरो को मतलब के है तो मैंने बोला यह है नरो मीज नपी चेंजिंग और और अडिनस नहीं नहीं सर मैं आपको बता हूं कि पहली बात हो यह कि सर ऐसा कुछ नहीं है कि फ्यूल खतम हो गया बिलकुल पाकिस्तान आर्मी के पास बताया जा रहा है कि फ्यूल है और यह नियूज भी कही जा रही है कि एक इंडियन जर्नलिस्स ने यह बात करी है हाँ यह जरूर है कि क्योंकि अभी अभी आईमेफ से लोन जो है वो ओके हुआ है और अभी मिलेगा नाइन मन्स में जाके थ्री आर्मी के पास फ्यूल ना हो जो आम पबलिक है उसके पास है तो फोज तो सर सबसे इंपॉर्टन्ट है और सर हमारे जो पडोसी है चाहे वह अफगानिस्तान हो चाहे वह भारत हो चाहे हमके मांड में ऐसा कुछ भी नहों लेकिन फिर भी हमें तो हुश्यारी रहना होता है तो ये फेक न्यूज है और मुझसे कल कई मेरे जो है वो जनलिस्त दोस्त भी इंडिया से पूछ रहते तो मैंने उनको भी बताया कि बेफिकर हो जाओ जब हमें गजवाहिंद करनी होगी तुम लोगों को पता भी नहीं लगेगा ठीक है तो सुबह वोट होगे ना तो हो चुकी होगी तो इसलिए ना आप भी आजबी आर्जो जी हम भी बोलते हैं कि मोदी जी हैं शांको आट बजी आएंगे भायो बैनों पी ओके हमने कब्जा कर लिया है तो यह ऐसी होगा आपको पता भी लगेगा नहीं और हबले भी कर दिया होगा तो यह ऐसी चलता रहता ह आपकी तरफ के कश्मीर के हमने भी नाम रख चोड़े वैसे आपको यह बता तूँ आपको मालूम है या नहीं कि इसलामाबाद में हमने स्री नगर हाईवे बना दिये और अब उसका नाम स्री नगर हाईवे तो मुझे नहीं पता कि जब वहां से आप लोग यहां लड़न यह है कि आपको मालूम है कि आप इदर के कश्मीर का कुछ करनी सकते ले सकते नहीं तो इस अच्छा है कि आप वहीं पर बना लो जैसे आपने वहां पर हाईदरबाद भी बनाया हुआ है गुजरात भी बनाया हुआ है ऐसी आपने शिर नगर हाईवे भी बना दिया क्योंक लेकिन सार मोदी जी जा रहे हैं फ्रांस किस तरह देख रहे हैं आप उनके विजिट को क्या इंपोर्टेंस है इस विजिट की और आपके ख्याल से क्या बात होगी वहां जाकर आपके लास्ट ताइम जब ऐसी ओ की बात करी हम लोग अने तब ही मैंने आपको दो तिन सेकेंडली फ्रांस में मोदी ची का जाना पहली बहुत है यह पहले से था मुझे लगता है मैकनन साब को पता था कि वह पनौती आने वाले हैं शभाज शरीफ वहां पर वह आएंगे तो कोई नो कोई गंदी पढ़ाएगा वहां पर और जैसे ही वहां पर बहुत दंगे मैं हर गेस्ट को टोकती हूँ और मैं यहां आपको भी टोकूँगी मैंने तो कुछ भी गलत काम नहीं कहा देखिए मैं मिश्ब बहुता हूँ अपने बोला काली बिली अच्छी लगती है मैं तो सामें से गुज़र जाए मेरे तो बिगड़ावा काम सही हो जाता है वो पर बिली वो हो सकता कि उल्टा काव बहुता हो बिली के साथ भी कि उल्टा के लिए जा रहे हो और वो चुबा बाग गया हो हो सकता है तो इट कर भी पॉसिब विडियू अविटिक इस पॉसिबल अर्दूजी तो अभी आपकी दोस्ती चाइना के साथ बहुत ची है इनका भी बैठा हुआ है तो अभी मोदी जी जा रहे हैं वहाँ पर फ्रांस में एक तो उनका नेशनल डे है तो यह बहुत बड़े ओनर की बात होती है जब कोई बड़ा कंट्री आपको बलाता है और आपके नेशनल डे की उपर आपको आउनर की जाता है तो एक तो वो आउनर की बात है और मोदी जी के एक रिस्पेक्ट है पुरे वर्ल में हम देखते भी हैं हरोज कि जिस भी कंट्री में जाते हैं वहाँ पर उन्हें एक फ्रेंडली महाल होता है उनके आमने सामने लगता है यह कि दो बड़े लीडर्स मिल रहे है लुक्स लैक फ्रेंड्स मिल रहे है और उसके बाद देखिए अभी पूरे वर्ल को मालू हो गया कि इंडिया इस राइजिंग स्टार अगर उन्हें भी अपनी कंट्री में तरक्की करनी है क्योंकि पूरा वर्ल्ड रिसेशन में है विकास अवर्ड तो और सेकंडली डैनमिक्स इतने हो गए हैं चेंज हो रहे हैं विकास अव कोविड अलसो सब की हालत खराब है इंडिया एक राइजिंग स्टार है सब को है कि यहां पर बिजनस मिल सकता है और हम लोग अपने आपको अपग्रेड भी कर रहे हैं कई चीजों में जो चीजे वो दे सकते हमें हमें वो चीजों की जरूरत है तो अबने देगे हैं कि everybody is competing now more So, यह deals होती है यह पहले से तेह होई होती है और हमारे foreign minister के जो हैं, industry के ministers हैं, वो already बहुत meetings का चुके हैं and you will find that something big is going to be signed again when he is going to France. So it's a very important trip for us, क्योंकि इससे क्या होगा, कि जो पूरा western world है, वो हमारे साथ aligned हो रहा है भी and that is good because एक तो चाइना से decoupling है पूरे world की, वो हमें फाइदा दे रही है because हमारे relations already Modi ji बना सकते हैं, China से already सारी दुनिया तंग है, वो सारी space हम लेते जा रहे हैं and this is what Modi ji is going to do there. एक जीज़ और सुमिन जी के इंडिया को जैसे आप कह रहे हैं, व्युक्ल सही के कई जगा पर, कई countries में हम देखते हैं कि आगे की तरफ बढ़ते वे देख रहे हैं, मिलते वे देख रहे हैं, चाहिए European countries हो, America को ले लिजीए, चाहिए European countries को ले, इवन Gulf countries को, लेकिन अगर भारत के अंदर की बात की जाए, कई जगा पर जो आपकिया तो खेर, पूरे साल ही elections होते रहते हैं, जो मुझे कभी समझ में नहीं आते हैं, कि आखर ये election खतम कब होंगे, लेकिन वहां पर कई जगा पर जो है, वो BJP हार्टी भी भी दिखाई दे रही हैं, कि क्या वज़ा है, क्या जो लोग है, क्या उनको ये success जो ली जा रही है, बीजेपी की government की तरफ से, क्या वो दिखनी रही है, या जो दूसरी political parties हैं different, क्या वो जादा अच्छा काम करने लगी हैं, जिसकी वज़ा से इनको ये face करना पढ़ रहा है, मतलब कहीं न कहीं ये बात मैं अपने तरफ से नहीं कह रही है, definitely, मुझे मेरे इंडियन फ्रेंड्स ने बताई है कि कई जगा पर जो है, वो ऐसा हुआ है कि बीजेपी हार ही है, तो पॉड्स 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 ने वोट नी दाला ना, लोग लोकल मुद्धों को अलग से देखते हैं, नेशनल मुद्धों को अलग से देखते हैं, जो लोकल मुद्धों को अगर परफॉर्मेंस के साथ लोग खुश नहीं है, तो यह ब्यूटी है हमारी गवर्मेंट में या हमारे जो कल्च यह तेमोक्रैसी में कि लोग हटा सकते हैं, वो जूता हमार के बाहर निकालते हैं, और अगर किसी ने perform नहीं किag तो उसका रिजल्ट अभको दिख जाएगा, हो जल्दी, तो अगर कही स्टेट में अरे reject किया या BJP की policies को reject किया उन्होंने local leadership को reject किया है so this is a wake-up call for for BJP also or for Modi ji कि he has to देखिए जो cabinet के minister हैं जो top की top जिसको हम बोलते हैं जो हमें represent करते हैं पुरे world में वहां पर इनकी जो पकड़ है बहुत अच्छी है यह आप भी यह पूरे process की वहां पर weaknesses है but they are you know अब इनको पता लगया कि हमने cases को सहीधा करना है and they will set it right and कुछ गलतियां भी कर रही हैं इन्होंने on a national level on a lower level also तो वो इनको समझ आ गया कि इससे काम नहीं चलेगा इसको ठीक करना पड़ेगा and they will set it right in the next one next elections लेकिन ऐसा नहीं किसे पाकिस्तन की जैसे बात होती है और कहा जा रहा था कि जी वा टेमाटर को तो बलके कहा गया कि कुछ टाइम के लिए ना ले ताके price down हो जाए लेकिन उसी भारत में क्योंके मुझे नी पता कि आप कहा जाता है या नहीं कहा जाता और उसके कुछ टाइम के बाद हमने रेखा कि आप इतने रेट बढ़ गए कि आप लोग कह रहे के खाना ही नहीं नहीं तो इस तरह के अगे elections आ रहे हैं कई स्टेट के अंदर अगे elections हैं एक मुद्दा चाहिए होता है opposition के पास पहले मुद्दे होते थे कि corruption गुटाले development नहीं हुई country के अंदर हमने कुछ किया ही नहीं लोगों के लिए सड़के टूटी हुई है हर ऐसे मुद्दे थे जो हमारी हरोस की जिन्दकी के साथ जुड़ी हुई चीज़े थी तो उसके मुद्दे होते थे पॉलिटिकल मुद्दे अब आज की रेट में सड़के बन गई है कुड़ती नहीं है कभी भी पचास साल की तो guarantee दे रही है की टूटेगी नहीं तरक्की हो रही है इकॉन ही बढ़ रही है यहार चीज़ सही है चो चौविस में से साथे बाइस गंटे minimum तो बिजली आ रही है आज की रेट में जो पहले की दजस घंटे बिजली आद कब आनी है पता नहीं था किसी को जब वो मुद्दे खतम हो गए तो आपको कोईनों को मुद्द तो निकाल रहा है एलेक्शन में जाने के लिए तो अब यह शुरू कर दिया देखेंजी हमारे इंपर चार सो रुपे का था अभी एक हजार रुपे का हो गया है तब इंटरनेशनल रेट क्या था अब क्या रेट है बड़ा फरक है ऐसे तो बीजे भी बहुत सकती है कि जब जोहला नहीं थे तब आपका सिलंडर का रेट था पचास पैसे आपने चार सो को किया तो यह कैसी discussion है जिसका कोई अंत नहीं है so but because public है आप और मैं तो वोट करने जाते नहीं है we we hardly go to vote जिसने वोट करने जाना है उसको यह छोड़ी चीजों में फसा कर यह अपनी वोट वोट बैंक को टच करने का तरीका है और कुछ भी नहीं है this is nothing but a vandalism and एक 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 इना दिमाग को खराब करना कि देखिए जी मोदी जी बिल्कुल फेल है हर चीज में so this is political gimmicks यह चलता रहता है अभी देखिए आपके country में भी होता ऐसे कि जैसी कोई आदमी politics में है तो कहता है मैं यहाँ पर कोई डाल रोटी के प्राइस नोट करने के लिए तो ना प्रदानमंतरी बना था जो बाहर निकल गया तो अब उसको सारी चीजों के rate समझ आने शुरू हो गए है कि किस चीज का क्या क्या rate है तो आप देखिए यह चीज पॉलिटिक के politicians करते रहेंगे लेकिन मुझे एक चीज की मुझे खुशी भी है कि राहूल गांदी को डाल राटे का भाव पता लग यह मुझे खुशी है कि ultimately at least he came to know that लेकिन उसमें भी उने गलती कर दी क्योंकि वो मिशा ISI के influence में रहते हैं and he speaks that language only जो इमरान खान की है यो ISI की है तो उन्होंने rate भी पाकिसान के वहां पे अपने Twitter पे लगा दिये जबकि Indian rate लगाने चाहिए थे हमारे यहां पे 400 पे कीलो क का rate नहीं है किसी भी चीज़ का वो सौर पे कीलो है लेकिन पाकिसान में 400 था उन्होंने 400 लगा दिया वह इसलिए उनको एक particular नाम दिया जाता है which I don't want to speak बिल्कुल सभी लेकिन है वो किसी का भी नाम हमें नहीं भी गाड़ाने सब्सक्राइब लेकिन एक बात और है सर और वह यह के आपके दोस्त है का आप जानते होंगे यकिनन उनको रोहिच शर्मा नीदी तो सर वह वह बड़े परेशान है वह काफी दिन से एक सहाव है कोई कोई है वह खालिस्तान मॉमेंट के पुन्नू, उनके उपर सर वीडियो पर वीडियो बना रहे है और यकिनन धुणने भी बहुत मेहनत कर रहे होगे लेकिन सर अगर हम पुन्नू की बात करें जिसके उपर आजकल बड़ी वीडियो बन रही है और बड़ा ढुण जा रहा ह के पैसे बनी गए लेकिन मुझे ये बताई है सर कि आकर ये ये वाला इशू जो है ये बीजेपी की गर्मेंट जो है वो हैंडल क्यों नहीं कर पा रही इसलिए कि कोई आदमी आपको वहां अमेरिका कैनेडा से बैढ़ के और इस किसम की बाते करें थ्रेट्स करें आपके पी जो किसी कंट्री से जो जाने हुए है इस कामों को फंड करने के लिए वहां से फंडिंग आती है उनको और उन्हें ठीक किया जा रहा है तीन चार तो चलेगे बहत्तर हूरों के पास थे तो वो सदार लेकिन जाना उनको बहत्तर हूरों के पास ही पड़ा क्योंकि वहीं से करते हैं दूसरी तब आफ लोग को कैते हैं हम फंड भी कर रहे हैं मतलब आप ने कहा नहीं । अंडिका की तरफ से लगाई जाती हैं ठीज पाकिशन फंडरा रहा है। वैसे तो देखिए, आप खातून है, फिर भी मुझे एक word यूज़ करना पड़ रहा है, दाड़ी में तिनका, मैंने तो नाम भी नहीं लिया, और आप ने खुदी एडविट कर लिया, कि यह ऐसे है, वैसे आप यह से बोलेगी, वैसे बोलेगे, मैंने तो कुछ बोला भी द रोहित is concerned, yes, actually he is not making videos, he is into hiding also, क्योंकि इतनी वीडियो बना दी है, कि अगर पुन्नू पचा हुआ है, तो वो रोहित को डूड रहा है, यह है कौन, जो मेरी उपर इतनी वीडियो बना रहा है, इतना तो मैं पॉपलर भी नहीं था, इतना तो मैं पॉपलर भी नहीं था, इत नहीं करूँगा, तो मुझे लगता होगा, ऐसा कुछ बोलने वाला है, लेकिन तो मैरे, आर्चो जी, तेकिए, यह जो खालिस्तान, जो यह बोल रहे हैं, खालिस्तान, खालिस्तान, यह एक्चलि कैनाडा में बैठके बोलते हैं, कि इंडिया भी कोई बोलता नहीं है, वि इनकी इंटर्व्यू ले लो, बट अदर्वाइस, ग्राउंड पर कोई सपोर्ट नहीं है, कोई वजूद नहीं है, कैनाडा में बैठके क्यों बोलते हैं, उसका रीजन है, मैंने कल भी एक पाकिसानी शो के उपर बोला था यह चीज़, कि क्या होता है कि इनका नाम देखि है, तो अब वो टूडोप महरबान है, तो यह भी लगए है कि हमें यह खाली स्थान पढ़ा है, खाली पड़ा स्थान यह हमें दे दीजिए, तो बोचारे को पता नहीं है कि यह क्या आप माग रहे हैं, तो यह चक्क्र है, और कुछ लिए, बिलकुल, लेकिन फार्शर पा स्टेट्मेंट नहीं जानी चाहिए, लेकिन जाती है, तो इसलिए जब आपके से कोई पैनलिस्ट आते हैं, तो आप लोग भी फॉरान ही पिर कहते हैं, हम फंडिंग कर रहे हैं, अच्छा हम फंडिंग कर, मैं वही कह रही हूं, हमारे पास तो पैसा नहीं है, हम कहां से फ काम है तो बताईए, तो क्या है कि हमने यो चीज देखी है अपनी लाइफ में, कि जो खाले सन मुवमेंट सा जब शुरू हुआ है ये वाला, 80s के अंदर, तो वी नो दाट मैडनेस, वी आफ सीन दर मैं खुद पंजाब से हूं, इंडिन पंजाब से, मैंने वो सारा पाग हमको पता ही नहीं है, तो अब कर दो यांग एज, अदर्वाइस बच्चे बच्चे को पूरे वर्ल में